अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope कि सब अच्छे से होंगे। मैं हूं रूबी और मेरे चैनल Rubi's cooking में आप सबका स्वागत है। आज हम chicken fry करेंगे। मैंने यहाँ पे chicken ड्रम स्टिक लिया है, आप चाहें तो chicken के पीसेस भी ले सकते हैं। आज हम बहुत ही यूनिक स्टाइल से chicken fry करेंगे और बहुत ही क्रिस्पी ये chicken fry होगा कि आप KFC का chicken भी भूल जाएंगे। आप घर में भी अच्छे से बना सकते हैं। फटाफट इंग्रेडिएंट्स की तरफ चलते हैं। यहाँ पे मैंने आधा केजी गोश्त ले लिया है, chicken ले लिया है। ये हमारा सिर्फ लेग पीस लिया है मैंने, जिसे मैंने अच्छे से कट लगवा लिया है। chicken के शॉप में ही आप बोल के उसे अच्छे से कट लगवा सकते हैं। अंदर बोन तक कट होना चाहिए, इतना कट लगाना है आपको। और इसे मैं इसमें दो नींबू का रस निचोड़ के डालूंगी। और फ्रेश जूस ले लें नींबू का और उसके ऊपर डाल दें और डाल के 10 मिनट तक छोड़ दें, जिससे ये chicken बहुत ही जूसी बनता है। नींबू का रस डालने के बाद इसमें हम 2 टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक ले लिया है और यहाँ पे 2 टीस्पून मैं कश्मीरी लाल मिर्च इस्तेमाल करूँगी। आधा टीस्पून से भी कम मैंने हल्दी का यूज़ किया है। सबको हाथ की मदद से बहुत ही अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है। इतने अच्छे से मिक्स करना है कि हमारे जितना भी कट लगा है लेग पीस में, सबके अच्छे से वो हर कट में मुझे मसाले को अच्छे से लगा लेना है। जब ये हमारा मसाला अच्छे से लग जाएगा तो मैं इसे एक घंटे के लिए फ्रीज़ में रखूँगी, जिसमें यहाँ पे अभी इसे पैक कर रही हूँ। पैक करके हम इसे एक घंटे के लिए फ्रीज़ में रख देंगे। आप अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे ढाई से तीन घंटा भी रख सकते हैं, बहुत ही अच्छा होगा, फिर बहुत ही अच्छा सॉफ्ट हो जाएगा पक के। आइए इसे हमें रख देती हूँ। अभी एक घंटा हो चुका है, मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया है। अभी इसमें नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे हम। यहाँ पे मैंने थ्री टीस्पून से ऊपर बेसन का यूज़ किया है और इसमें हमें चावल का आटा भी यूज़ करूँगी। अगर आप थ्री टीस्पून बेसन ले रहे हैं तो आप दो टीस्पून चावल का आटा ऐड कर लें और अच्छे से हम मिक्स करेंगे इसे। मिक्स हम हमें ऐसा रखना है कि बस एक कोटिंग chicken के ऊपर अच्छे से लग जाए। और एक तरफ मैंने तेल गरम करने के लिए अच्छे से रख दिया था। अब जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा, हम इसमें एक एक लेग पीस को ऐड करते जाएंगे और धीरे धीरे हम इसे पलटी कर कर के पकाएंगे। जैसे ही अच्छे से एक तरफ पकने के बाद ही पलटी करें, नहीं तो फिर मसाला छूट जाएगा तेल में। मैंने यहाँ पे एक एक करके अच्छे से पलटी कर लिया है।
हम इसे फ्राई करने के टाइम पे सिर्फ 80 परसेंट फ्राई करके हम इसे बाहर निकालेंगे। इसे हमें डार्क ब्राउन कलर नहीं करना है। लगभग ये हमारा फ्राई हो चुका है। अब हम एक एक करके हम इसे निकाल लेंगे। हमें इसे एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनाने के लिए डबल फ्राई करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं इसे सबको निकाल के थोड़ा ठंडा कर लेंगे। देख सकते हैं आप, आप सबको इतना ही फ्राई करके निकालना है। अभी हल्का सा ठंडा हो चुका है। अभी मैं इसमें वन टीस्पून चावल का आटा ऊपर से फिर से ऐड करूँगी और अच्छे से सब पीस के ऊपर हमें लगा लेना है चावल के आटे को। चावल का आटा लगाने के बाद इसे मैं 10 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। हमारा यहाँ पे 10 मिनट कंप्लीट हो चुका है। हमने तेल को वापस गर्म कर लिया है। अब हम लेग पीस तेल में ऐड करेंगे क्योंकि हमें इस टाइम फास्ट गैस में ही फ्राई करना है क्योंकि हमारा chicken 80 परसेंट पक चुका है। अभी मैं यहाँ पे गैस को एकदम फास्ट कर दूँगी और फटाफट हल्का कलर, ब्राउन कलर होने तक ही हमें इसे फ्राई करना है। अल्टी पल्टी करके हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इस वक्त आप ज़्यादा क्वांटिटी में तेल में ऐड ना करें। मैंने तीन तीन पीस करके डाला है कि इसे फ्राई करने का भी स्पेस चाहिए। हमारा यहाँ chicken fry हो चुका है। अभी हम इसे धीरे धीरे करके निकाल लेंगे। एक तरफ मैंने एक प्लेट में टिश्यू पेपर रख रख लिया है कि हमें इसे एक्स्ट्रा तेल भी इसमें निकाल लेना है। थोड़ी देर के लिए आप इसे टिश्यू पेपर में रख देंगे, जितना भी एक्स्ट्रा तेल है सब निकल जाएगा।
आइए फटाफट प्लेटिंग कर लेते हैं। आप सबको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप सबको मेरी वीडियो में रेसिपी पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अगर आप सब मेरे चैनल में पहली दफ़ा आए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर कर ज़रूर जाएं और ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिलती रहेगी। और आपको नेक्स्ट वीडियो किस रेसिपी की चाहिए प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी। अल्लाह हाफिज़।